दोस्तों, क्या आप जानते हैं 4000 साल पुराने पिरामिडों के वो रहस? आईए आज हम आपको बताते हैं पिरामिड के अंदर क्या है? दुनिया में कई ऐसी जगहें हैं जो अपने आप में कई रहस समेटे हुए हैं उन्ही जगहों में से एक है मिस्र और वहां के पिरामिड मिस्र की सबसे रहस मै कलाकृती है The Great Pyramid of Giza जो दुनिया के साथ अजूवों में से एक है वैसे तो यहां के पिरामिडों का इतिहास 4000 साल पुराना बताया जाता है लेकिन आज भी इन पिरामिडों से जुड़ी कई रहस्य है जिनके बारे में सही जनकारी किसी को भी नहीं है बताया जाता है कि गीजा का महान पिरामिड 2560 इस्वी पुर्व में बनाया गया था इसे कूफू पिरामिड के नाम से भी जाना जाता है पिरामिट को प्राचीन के मिस्र के राजा कूफू के सव के संरक्षन के लिए बनाया गया था गीजा के ग्रेट पिरामिट की उचाई करीब 450 फिट है वही इस पिरामिट का जो नीचे का भाग है वो 13 एकड में फैला हुआ है जो लगभग 16 फुटबोल के मैदान जितना बड़ा है इस पिरामिट को बनाने में 23 लाग पत्थर ब्लॉक्स का इस्तेमाल किया गया था जिसका वजन करीब 5 अरब 21 कडोर किलो ग्राम है इन पत्थरों में लाइम स्टोन और ग्रेनाइट शामिल है इस पिरामिट को बनाने में इस्तेमाल किये गए पत्थरों का वजन 2 टन से लेकर 30 टन और कुछ पत्थरों का वजन तो 45,000 किलो तक है इसमें सबसे हैरानी की बात तो ये है कि आज के समय में भी किसी क्रेन से अधिकतम 20,000 किलो तक का ही वजन उठाया जा सकता है तो उस समय 45,000 किलो वजन का पत्थर कैसे उठा कर लाया गया होगा कीजा के ग्रेट पिरामिड में कुल कितने तहखाने है इसके बारे में तो कोई नहीं जानता लेकिन अभी तक के सोध के मुताबिक इन में 3 तहखाने मिले है आधार तहखाना, राजा का तहखाना और रानी का तहखाना लेकिन हैरान करने वाली बात ये है कि राजा के तहखाने में ना तो रानी की मम्मी मिली और ना ही रानी के तहखाने में रानी की मम्मी मिली जबकि इस पिरामिड को राजा और रानी के शव के संरक्षन के लिए ही बनाया गया था इन पिरामिडों को ऐसी जगा पर बनाया गया है कि इन्हें इजराइल के पहाडों से भी देखा जा सकता है ऐसा कहा जाता है कि मिस्ट के ये पिरामिड चान से भी दिखाई देते हैं गीजा के पिरामिड को इस तरह बनाया गया है कि इसे अंदर का तापमान हमेशा नियंतरित रहता है पिरमिड के बाहर का तापमान चाहे कितना भी हो लेकिन इसके अंदर का तापमान हमेशा 20 डिगरी सेल्सियस ही रहता है इसके अलावा या पिरमिड किसी भी तरह के भुकम्ब को जेल सकता है दग्रेट स्फिंक्स पूरे मिस्र की सबसे आश्यरे जनक मुर्ती है जिसके बारे में आज तक कोई नहीं जान पाया है कि यह किसके लिए बनाया गया था 73 मीटर लंबी और 20 मीटर उची इस मुर्ती की सबसे खास बात यह है कि इसे एक ही पत्थर को काट कर बनाया गया है यह दुनिया की सबसे बड़ी एकल पर्थर की मुर्ती है जिसे 4000 साल पहले बनाया गया था